स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी इस वीडियो में SSC ने अभी तक अपना जो कैलेंडर निकाला है उसके अंदर हमें पता है कि चार महीने हैं हमारे पास। तो अब हम क्या कर रहे हैं, English Grammar के जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उनको हम अटेम्प्ट कर रहे हैं, उनको समझ रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर से हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि वो एज it is पूछे जाते हैं। अभी मैं आप लोगों को इस जो 8 अगस्त 2017 की फर्स्ट शिफ्ट में आया था, इसके अंदर कुछ क्वेश्चन ऐसे दिखाऊंगा जो बार बार रिपीट हुए हैं, SSC ने जो बार बार रिपीट किए हैं। तो ये सेकंड वीडियो है। एक पहली जो वीडियो है वो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दी है SSC previous year exam करके, तो आप जाकर वहां पर देख लीजिए और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए। पीडीएफ आप लोगों को इस जो वीडियो की है वो मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, आप जाकर वहां पे चेक कर सकते हैं। क्लियर? ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अभी करना क्या है आप लोगों को, जो फर्स्ट दो क्वेश्चन, फर्स्ट दो पहले दो क्वेश्चन है आप लोगों को खुद करने हैं। ये मैं कहूँगा हर तो हर जो क्वेश्चन है वो आप लोगों को खुद एक बार अटेम्प्ट करना है, फिर मेरा काम होगा कि मैं आप लोगों को वो चीजें समझाऊं। चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए और खुद करने की कोशिश करिए। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी, नहीं किया तो चलिए कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। तो ये ये वाला जो क्वेश्चन अभी मैं कह रहा था ना, SSC ने बहुत बार रिपीट किया, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये खुद आपके सामने प्रूफ है इस चीज का। 2017 के मेंस प्री में आया हुआ 8 अगस्त की फर्स्ट शिफ्ट में आया हुआ पेपर, और पता नहीं ऑफलाइन में कितनी बार इन्होंने ये क्वेश्चन पूछा होगा। नो सूनर did I, देखिए जब भी दो सेंटेंस को इन नो सूनर से जोड़ा जाता है तो इसमें मतलब दो सें, दो सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसमें कोई काम पहले हो रहा होता है और एक काम बाद में हो रहा होता है, और जो काम पहले हो रहा होता है उसके लिए नो सूनर लगाया जाता है, और नो सूनर के साथ हमेशा then का पेयर जगता है, टी एच ई एन वाला नहीं, टी एच ए एन वाला, ध्यान रखना इसका। तो then दो होते हैं, टी एच ई एन वाला भी होता है, टी एच ए एन वाला होता है। तो no sooner did I came did I come out of my house to go to market then it started raining heavily which drenched me completely. मतलब जैसे ही मैं अपने घर से बाहर निकला था उसने बारिश होनी स्टार्ट हो गई, तो और मुझे बहुत मतलब पूरा पूरी तरीके से मुझे भिगा दिया था इसने। तो ये वाली चीज है। तो यहाँ पर आपके सामने एरर किस में आएगा, इस सेकंड पार्ट के अंदर, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा सेकंड। क्लियर? तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है। नो सूनर, नो सूनर के साथ then का पेयर चलता है। अच्छा अगला सेंटेंस, ये इतना इजी है, ये देखिए एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, दो नंबर का। आपके दो नंबर फ्री ऑफ चीज, मतलब फ्री में ही एक तरीके के मिल रहे हैं और टाइम नहीं लग रहा है इसके अंदर। आपको कईयों का होता है ना कि हाँ सर हमें सेंटेंस पढ़ने में उसमें देखिए ये वाली चीजें होती है ना नो सूनर वाली, इसमें आप ये चीजें देखिए करें, छोटी मोटी ट्रिक की चीजें होती हैं। आपको एग्जाम क्रैक करना है, एग्जाम क्रैक करने में आपको ये देखना है कि यार जो चीजें मुझे आती हैं उनका यूज करूं। नो सूनर के आपको पता है then आएगा तो इसके साथ फर्द नहीं then लगाया, नहीं लगा हुआ था तो भैया एरर है उसके अंदर। सेम अगला में देखो जरा, अनलेस you don't obey, देखिए मैं अगला क्वेश्चन भी पढ़ूंगा लेकिन बट यहां पर आपको एरर बताऊं ना, एरर कहाँ है। अनलेस एक नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव चीज के लिए आते हैं। अब जब इसी के अंदर नोट इंक्लूड होता है, ठीक है, अनलेस के अंदर ही नोट इंक्लूड होता है, तो डोंट क्यों लगा रहे हो, क्योंकि दो दो बार नोट किस बात का है यार, अनलेस ने ही जब नेगेटिव कर दिया, शर्त के लिए आते हैं, अनलेस ने ही जब नेगेटिव कर दिया तो डोंट क्या आएगा। तो ध्यान रखना अनलेस के साथ नोट का पेयर नहीं चलता है। तो ये चीज होगी। अरे पहले ही पार्ट के अंदर एरर है, इसका अंदर पहले ही पार्ट के अंदर है, तो क्या आपको पूरा सेंटेंस पढ़ने की जरूरत भी पड़ेगी? कहीं कहते हैं कि सर मुझे इंग्लिश नहीं आती है, देखिए ये वाली जो चीजें होती है ना छोटी मोटी ट्रिक के तौर पे, तो ये आप यूज कर सकते हैं वहां पर। कईयों का एरर समझने में दिक्कत हो जाती है, तो ये छोटी मोटी चीजें होती है ना वो। देखिए मैं तो कहता हूँ कि एक बार आप, अ, कंप्लीटली बेसिक से लेकर आप पूरा अच्छे से समझिए, लेकिन कहीं सोचते हैं कि हमें थोड़ा बहुत ट्रिक का पता चल जाए, तो ट्रिक यही है आपके सामने, नो सुनर के साथ देन, अनलेस के साथ नोट नहीं आएगा, एकदम ईजी वाली कॉन्सेप्ट है ये। क्लियर? तो अब आगे चलते हैं। अब आपको करना क्या है, वीडियो पॉज करनी है और खुद ये करने की कोशिश करना है। ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। जो थर्ड क्वेश्चन है, 14 kilometres dash not a short distance to reach to my office daily. देखिए यहां पर जो 14 किलोमीटर की जो बात हो रही है ना, 14 किलोमीटर ये एक सिंगल क्वांटिटी के तौर पे लिया जा रहा है। कहता है कि 10 किलोमीटर कोई ज्यादा, ज्यादा बड़ा रास्ता नहीं है, 10 किलोमीटर कोई बड़ा रास्ता नहीं है, या 14 किलोमीटर कोई बड़ा रास्ता थोड़ा है, या छोटा रास्ता नहीं है। तो ये एक तरीके से सिंगल क्वांटिटी के तौर पे यूज किया जा रहा है। सिंगल क्वांटिटी तौर पे तो यानी इसके साथ वर्ब क्या आएगी, वर्ब भी सिंगुलर ही आएगी, इसके साथ वर्ब भी सिंगुलर ही आएगी। तो आर नहीं, हैज नहीं, हैव नहीं, इज आएगा यहाँ पे। तो 14 kilometres is not a short distance, जो 14 किलोमीटर का जो कोई छोटा डिस्टेंस नहीं है वो, तो एक सिंगल क्वांटिटी के तौर पे इसका यूज किया जा रहा है। आगे देखिए, good reading dash the sense of liberal educated mind. जो अच्छी रीडिंग है वो आपके मतलब एक अच्छी पहचान है। वो पहचान क्या है, एक दिमाग जो है वो लिबरल है, वो अच्छा पढ़ा लिखा है, तो वो क्या होता है, गुड रीडिंग बिलीव करती है? नहीं भाई साहब, तुम किसी चीज में बिलीव नहीं कर रहे हो, लीड्स नहीं है यहाँ पे, स्टार्ट नहीं है यहाँ पे, reflects best and appropriate option for this. तो यहां पर आप क्या करोगे, रिफ्लेक्ट्स। तो गुड रीडिंग रिफ्लेक्ट्स करती है, गुड रीडिंग से ही पता चलता है, वो रिफ्लेक्ट करता है कि जो इंसान है सामने वाला वो अच्छा लिबरल एजुकेटेड पॉइंट का पर्सन है। क्लियर? तो बड़े ही इजी क्वेश्चन है, शायद किसी बच्चे को इसमें दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये सेन ये वो चीजें होती हैं, आप यहाँ पर जितना आप रीडिंग करोगे ना, ये कॉन्सेप्ट आपके सामने उतना ही नहीं करके आने वाला है। ये जो पिछले दो क्वेश्चन थे ये तो छोटे मोटे ट्रिक के ऊपर थे, जैसे मैंने कहा कई बच्चों को नहीं आती, वो चाहते हैं कि हमें ट्रिक से, तो ट्रिक से इतना ही हो पाता है। क्लियर? लेकिन बाकी चल के तो आपको कॉन्सेप्ट ही काम आने वाला है। आगे चलते हैं, फिफ्थ और सिक्स्थ। फिफ्थ और सिक्स्थ में आपको क्या करना है, आपको खुद देखिए अपना फोन यूज नहीं करना, तो देख रहे हो तो अच्छी बात है उस फोन में, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप गए और डिक्शनरी खोली आपने ये कर दिया। आपको इन दोनों, ये दो, ये फ्री, फ्रीविलस और इसका पेट्रीफाई, इन दोनों का आपको मीनिंग ढूंढना है, मतलब आपके सामने ऑप्शन और करिए जरा। ओके, फ्रिवलस का मतलब होता है तुच्छ, फ्रिवलस का मतलब होता है तुच्छ। अब कैप्शियस, वाइस, प्यूराइल, स्पिरिचुअल, तो इन दोनों, इन चारों में से इसका ऑप्शन कौन सा है? प्यूराइल। तो ये वाली चीज कैसे आएगी? ये वाली चीज आएगी आपकी रीडिंग से। जितना आप रीडिंग करोगे उतना ही आपके सामने वोकैब निखर के सामने वाली है। प्यूरियल, प्यूराइल का मतलब होता है तुच्छ, ये भी तुच्छ ही होता है, क्लियर। ऐसे अगले में देखिए पेट्रीफाई। पेट्रीफाई का मतलब होता है पत्थर बना देना, सख्त बता देना, पत्थर बनाने, बना देना, सख्त बना देना, क्लियर। तो एड्रोन, काम, क्यूरियस, हार्डन, देखिए आपको इसका तो मतलब पता होगा ना, हार्डन का मतलब क्या है? हार्डन का मतलब होता है भैया पत्थर बनाना, तू मतलब कठोर करना, यही है पत्थर बनाना या सख्त करना, ये हार्डन यही है एक तरीके का। तो पेट्रीफाई का अप्रोप्रिएट एक सिमिलर मीनिंग आपको इस फोर से मिल जाएगा, क्लियर। अच्छा ये दोनों क्या है, सेवंथ और एट्थ, आपको सिमिलर ढूंढ लिया आपने, अब थोड़ा अल्टरनेटिव मतलब अपोजिट मीनिंग ढूंढ लीजिए। तो इनके आपको क्या करना है, अपोजिट मीनिंग ढूंढने है दोनों का। चलिए ओके, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने खुद करने की कोशिश की होगी। देखिए ये है ग्रिगेरियस। ग्रिगेरियस का मतलब होता है, अ, झुंड में रहने वाला। ग्रिगेरियस का मतलब होता है झुंड में, झुंड में रहने वाला, झुंड में रहने वाला, क्लियर। अब झुंड में रहने वाला अफेबल, मिलनसार होता ही है, ठीक है। इसका अपोजिट देखिए, अब कोई इंसान जो झुंड में रह रहा होगा यानी वो बहुत ज्यादा सोशल है, आ, उसको म, लोगों की संगति पसंद है, उसको लोगों से मिलना पसंद है, तो अफेबल का मतलब होता है मिलनसार। ऐसे जीनियल का मतलब होता है मिलनसार। अर्बन शहरी होता है। और यहाँ पर इंट्रोवर्ट, देखिए दो वर्ड होते हैं, एक एक्सट्रोवर्ट होता है, एक्सट्रोवर्ट का अगर यहाँ पर एक्सट्रोवर्ट होता है तो ग्रिगेरियस का ही एक तरीके का सिमिलर मीनिंग होता है। यहाँ पे इंट्रोवर्ट होता है अपने अंदर रहने वाला, इन का मतलब होता है अंदर, इंट्रोवर्ट यानी अपने ही अंदर, बस अपने ही अंदर रहेगा वो, और किसी के उसको किसी की संगति पसंद नहीं है। ऐसा नहीं है कि किसी को नफरत करता नहीं, इसको पसंद है अकेला रहना, इंट्रोवर्ट। तो इसका ग्रिगेरियस का जो अपोजिट मीनिंग होगा वो होगा इंट्रोवर्ट। अच्छा यहाँ पर है अगला से एट्थ ट्रिमुलस। ट्रिमुलस का मतलब होता है कमजोर, कमजोर, अरे क्या हो रहा है ये, कमजोर कांपने वाला, कमजोर या फिर कांपने वाला, कांपने वाला, तो कांप रहा हो, कांपने वाले नहीं, कांपने वाला, क्लियर। तो फीबल का मतलब होता है कमजोर, फ्रूगल का मतलब होता है किफायती, वाइटल, वाइटल का मतलब होता है महत्वपूर्ण। तो स्टेबल, स्टेबल का मतलब होता है एकदम सही है, वो कांप नहीं रहा, वो एकदम स्टेबल है, सही है, स्थिर है वो चीज। तो ये रहा इसका ट्रिमुलस का मतलब हो गया, इसका अपोजिट मीनिंग हो गया स्टेबल, क्लियर हुआ। तो इससे आपकी वोकैब भी इंक्रीज हो रही है काफी चीजों में, ठीक है। ये तो कुछ एक एग्जाम होता है ना कि एग्जाम हम देने गए और उस एग्जाम के अंदर कुछ एक क्वेश्चन हमारे सामने एज इट इज आ जाते हैं। सबसे बेस्ट चीज है तैयारी की, आप प्रीवियस ईयर के करके जाइए। देखिए आज अभी हम क्या कर रहे हैं, 2017 के कर रहे हैं, धीरे धीरे हम 2018, 2019, 2000 मतलब जितने भी अब तक आए हुए हैं ना 2021 से पहले पहले के सारों को हम निपटा देंगे, ताकि आप लोगों की बढ़िया सी तैयारी हो जाए। इसमें कॉन्सेप्ट भी आप लोगों को सीखने को मिल जाएगा, आपकी सारी चीज़ों में इसमें पकड़ हो जाएगी। इसके अंदर फिल इन द ब्लैंक्स या फिलर या फिर पी क्यू आर एस भी आएंगे, सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। प्रैक्टिस है, बहुत अच्छी चीज़ है। अच्छा नाइन्थ एग्जाम, नाइन्थ पे, नाइन्थ के हैं हमारे सामने, इन दोनों के अंदर आपको इडियम्स है, इडियम्स दिए हुए हैं, तो इडियम्स का मीनिंग चाहिए, करिए जरा एक बार।
ओके, नाइन्थ जो ईडियम है आपके सामने जो दे रखा है नाइन्थ क्वेश्चन में, the alpha and the omega, the alpha and the omega, इसका मतलब होता है beginning and the end. Alpha beginning के लिए होता है और ओमेगा एंड के लिए रिप्रेजेंट किया जाता है, तो the beginning and the end. तो यहां पर हो गया आपके सामने इसका आंसर सेकंड। अच्छा, throw up the sponge, throw up the sponge का मतलब होता है सरेंडर कर देना, to surrender. Throw up the sponge का मतलब होता है सरेंडर कर देना। खैर ये वाली चीजें मैंने अपनी एक वीडियो के अंदर समझा रखी है विद इमेज के साथ, मैं आप लोगों को ये करवा रहा हूँ, आप जाकर देखेंगे तो एक अलग से प्लेलिस्ट मिलेगी इडियम्स के नाम से ही। तो इडियम्स एंड फ्रेजेस करके वहां पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जहां पर मैंने आप लोगों को इडियम्स करवाए हैं विद इमेज के साथ, एक कहानी बता बताकर, ताकि आप चीज़ों को अच्छे से काफ़ी टाइम तक इनको याद रख पाएँ। और बहुत ईजी होते हैं ये वाली चीज़ें। आइए जरा, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, इसमें आप लोगों को कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी, कुछ एक चीज़ों में यहाँ पर आपको समझने की जरूरत है यहाँ पर। चलिए एक बार खुद करके देखिए। ओके, चलिए करते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है I had I had a few eggs in the fridge so we need to go to the market to buy them. अच्छा एक बात सोचो जरा, ये कह रहा है कि मेरे पास थे कुछ एग, सो वी नीड, हमें मतलब मेरे पास थे कुछ एग, अगर वो तुम्हें फ्रिज में कुछ एग थे तो तुम्हें जरूरत क्या है भाई बाहर मार्केट मार्केट में जाने की और खुद खरीदने की, जब ऑलरेडी है तो वहां पे, समझ रहे हो। देखिए तीन वर्ड होते हैं यहाँ पे, तीन क्या है तो एक ही वर्ड फ्यू, एक होता है ए फ्यू, ठीक है, एक होता है द फ्यू। ये जो फ्यू होता है ना, ये कहता है कि ना के बराबर ही है, ये कहता है थोड़ा सा है बिल्कुल ना मत, मतलब है इसमें, इसमें थोड़े पॉजिटिव सेंस हो गए यहाँ पे, इसमें जितना है पर्याप्त है, जितना है पर्याप्त है, पर्याप्त ऐसे लिखा जाता है ना, पर्याप्त है। अच्छा जितना है पर्याप्त है, फ्यू हो गया ना के बराबर, अ फ्यू थोड़ा है, द फ्यू उसमें है। ठीक बात बताओ, ये तो यहाँ पर थोड़े बहुत एग हैं, तो जब एग हैं तो जाने की क्या है जरूरत है भाई। तो यहाँ पर आपको समझ में आया उसके पास है ही नहीं, तभी तो मार्केट में गया ना, तो ए फ्यू की जगह फ्यू सही है। ऐसा नहीं हो सकता कि सर क्या पता उसको ज्यादा मतलब जरूरत हो, आ, उसके पास मतलब तब भी तो जा सकता था। देखिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट, आप इसको और बेटर कैसे कर सकते हो, आप फ्यू लगा के बेटर कर सकते हो ना, लिटिल क्यों नहीं आ सकता सर यहाँ पर, लिटिल और लिटिल। देखिए मैं इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, मैंने आप लोगों की ऑलरेडी करवाई हुई है, एडजेक्टिव का एक पार्ट है, मैंने आप लोगों को बेसिक में करवाया था। फ्यू जो होता है ना वो काउंटेबल के लिए लगता है, काउंटेबल नाउन के लिए लगता है, काउंटेबल नाउन के लिए लगता है। वहीं लिटिल जो होता है ना वो अनकाउंटेबल के लिए लगता है। अरे भाई तुमको क्या दौरे पड़ रहे हैं बीच बीच में, अनकाउंटेबल के लिए लगता है, ये जो होती है वो अनकाउंटेबल के लिए लगता है। क्लियर? जो लिटिल जो होता है वो अनकाउंटेबल के जैसे little, little water, little water, तो वाटर जो है अनकाउंटेबल नाउन है, तो लिटिल उसको क्वालिफाई करने के लिए लगा दिया गया, अनकाउंटेबल है इसके लिए लिटिल लगा दिया। इसमें भी सेम कॉन्सेप्ट आता है, little, a little, the little, same चीजें वही चलती हैं, बस फर्क आ जाता है कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल का। तो फ्यू आएगा यहाँ पर इलेवंथ का। अच्छा ट्वेल्थ में क्या है, my brother is indifferent, my brother is indifferent. Indifferent का मतलब होता है उदासीन, या कहें कि आ, पता ना होना, उसको उसके बारे में नॉलेज ना होना। तो यहाँ पर माय ब्रदर इज इनडिफरेंट, यहाँ पर इनडिफरेंट के साथ आती है टू, Indifferent to whatever I say, तो यहाँ पर आएगा इसके लिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट में ट्वेल्थ का थ्री। क्लियर। कुछ एक ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अपने लिए फिक्स प्रीपोजिशन लेके चलते हैं, तो ये इनडिफरेंट उनमें से हो गया। अच्छा, यहाँ पर आते हैं, आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपको दिया हुआ है कि अनेक शब्दों का एक शब्द बनाना है हिंदी में बोले तो। तो आपके सामने दे रखा है फ्यूनरल पोएम, यानी जो फ्यूनरल के टाइम पे जो एक कुछ संगीत गाया जाता है उसको क्या कहते हैं, उसको कहा जाता है एल्गी। एल्गी कहा जाता है। इसका मतलब होता है संगीत, मतलब एक शोक, शोक संगीत। पेंडेमोनियम का मतलब होता है पिशाच से रिलेटेड होता है, ठीक है, भूत पिशाच से। पैरोडी का मतलब होता है हास्य, हंसने से रिलेटेड चीजें हैं यहाँ पर। सोनेट का मतलब होता है गाथा, लेकिन ये गाथा में ये कोई, ये भी गीत ही है एक तरीके का, लेकिन एल्गी में ये वाली चीजें आ जाती हैं यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, अगले में है one who walk in sleep, one who walks in sleep, जो एक नींद में चलने वाला, नींद में चलने वाले आपने सुने भी होंगे, तो नींद में चलने वालों को कहते हैं सोमनम ब्लू, सोमनम ब्यूलिस्ट, सोमनम ब्यूलिस्ट। <laughs> थोड़ा सा प्रोनाउंसिएट करने में मेरे को भी दिक्कत हो रही है, सोनम ब्यूलिस्ट, ठीक है, इसको ये कहा जाता है। अच्छा, ये होता है न्यूमिस्मेटिस्ट। न्यूमिस्मेटिस्ट का मतलब होता है मुद्रा का विशेषज्ञ, मुद्रा का विशेषज्ञ, ठीक है, जो रुपए होते हैं ना उसका विशेषज्ञ। क्लियर। तो यहाँ पर आपके सामने हो गया ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। अब ये क्या करना है आपके सामने, यहाँ पर स्पेलिंग गलत दे रखी है तो इनकी और पहचान करनी है आपको, जरिए एक बार करके देखिए। ओके, फिफ्टीन, फिफ्टीन में जो ये है गारंटी, गारंटी की स्पेलिंग यहाँ पर इसने उल्टी दे रखी है, ये ए नहीं, ए के पहले यहाँ पर यू आना था, G U A R A N T E E, ठीक है, क्लियर। आइटिनरी का मतलब होता है आपको यात्रा करने वाला, यात्रा, यात्रा का प्लान करने वाला, यात्रा आ, मतलब यात्रा का जो वो जाने वाला है ना उसके बारे में पहले ही आ, कि भी कहाँ कहाँ घूमना है, तो यात्रा को एक तरीके से प्लान करना। मैग्निफिशिएंट राइटिंग, ये बहुत इजी क्वेश्चन बहुत है। मैग्निफिशिएंट दिल का बड़ा इंसान होना, राइटिंग, राइटिंग तो इजी है आपको पता ही है। अच्छा, इसमें क्या होगा, इसमें आपकी जो स्पेलिंग दिक्कत है वो है एटिकेट। एटिकेट शिष्टाचार होता है, एटिकेट का मतलब एटिकेट, तो इसकी स्पेलिंग होनी थी डबल टी आना था, यहाँ पर एक टी दे रखा था, ठीक है। आ, ये जो है एक्सक्वाइज्ड, इसका मतलब होता है एक्सक्यूजाइट, एक्सक्यूजाइट होता है, ठीक है, सर्वोच्च, ठीक है, एकदम उत्तम। यहाँ पर रेस्टोरेंट, स्केवेंजर, स्केवेंजर का होता है आ, गली साफ करने वाला, कूड़ा चकने वाला, स्केवेंजर एक तरीके का, ठीक है। एटिकेट का मतलब होता है शिष्टाचार। क्लियर हुआ, तो ये स्पेलिंग हो गया आपके सामने। अच्छा, ये काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बच्चों को दिक्कत यहाँ आती है, P Q R S sir, P Q R S नहीं आ रहा, पी क्यू आर एस नहीं आ रहा हमें, तो ये कर लेते हैं एक बार जरा खुद एक बार ट्राई करके देखिए। ओके, चलिए, उम्मीद है कि आप लोगों ने खुद करने की कोशिश की होगी। अब मैं करवा देता हूँ, सेवनटीन पे देखते हैं। देखिए, मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में कहा था कि आपको बेस्ट वे जो है पी क्यू आर एस का, तो एक तो ये है कि आपको जितनी रीडिंग आपने की होगी ना उतनी ही हेल्प करेगा ये, क्योंकि समझ के ऊपर है। देखिए, कॉम्प्रिहेंशन आता है, ये आते हैं, तो ये समझन के, समझने के ऊपर है कि आप समझ कर उस चीज़ को सही से जचा पाएंगे नहीं लगा पाएंगे। आपकी इंग्लिश में समझ कितनी है, वहां पर रूल रट्टे नहीं काम आते हैं, वहां काम आती है आपकी प्योरली समझ। तो फिर भी यहाँ पर कुछ एक ट्रिक होती है, उनको देख लेते हैं। जैसे ट्रिक मैंने कहा था आपके सामने यहाँ पर दे रखा है P Q R R, P Q R R. तो आपको पता है कि एस से तो सेंटेंस की शुरुआत होनी नहीं है, एस से तो सेंटेंस की शुरुआत होनी नहीं, तो एक बार पी से लिखते हैं। तो पी में शुरुआत में but he did not know how to find one of that, one at that hour, लेकिन वो जानता नहीं है शुरुआत में, लेकिन वो जानता नहीं है। अरे भाई कोई बात तो बोलो, फिर बोलना कि लेकिन वो जानता नहीं है। तो ये वाला पी वाला तो वैसे ही हटा दो, ठीक है। क्यू वाले पे आते हैं। क्यू वाला कह रहा है it was, it was his first visit to the city and he didn't know where to go. ये उसका पहला टाइम था सिटी में और वो नहीं जानता था, अ, कहाँ जाना है। चलो ठीक है, एक बार इसको ले लेते हैं। अच्छा आर में क्या कह रहा है, आर में कह रहा है Mohanlal train was late and it reached Kolkata little after midnight. मतलब मोहनलाल की जो ट्रेन थी वो लेट थी और वो कोलकाता पहुंचा था आधी रात के बाद, आधी रात के कुछ समय बाद। तो ये काफी अप्रोप्रिएट भी मीनिंग ये भी दे रहा है, ठीक है, दोनों का मीनिंग। अच्छा यहाँ पर क्या है, आर के बाद क्यू है, आर के बाद क्यू, आर के बाद क्यू का मतलब है, देखिए मोहनलाल की जो ट्रेन थी वो लेट थी और अब वो मतलब कोलकाता पहुंचा था, आधी रात के बाद। It was his first visit, ये उसकी पहली विजिट थी टू द सिटी, इस सिटी में। काफी अप्रोप्रिएट मीनिंग है इसका। And he did not know where to go, और वो नहीं जानता था कि कहाँ जाना है। अच्छा यहाँ पर एक बार जरा चीज देखें, क्यू के बाद are they रखा है इसने, क्यू के बाद का आर का मतलब है ये उसकी पहली विजिट थी, वो नहीं जानता कहाँ जाना है, मोहनलाल की ट्रेन लेट थी कोलकाता में आधी रात के बाद। अरे क्या बता रहे हो यार, हैं, तो इसलिए इसका ये भी कटा। तो आर और क्यू और आर और एस, अच्छा आर और एस और देख लेते हैं एक बार क्या बन रहा है। मोहनलाल की ट्रेन लेट थी, अ, कोलकाता में, वो पहली बार आया था। अच्छा ठीक है। He thought he would go to, uh, choultry where he would not have to pay rent, उसको एक तरीके के धर्मशाला में जाना चाहिए जहां पर उसको रेंट नहीं देना होगा। तो भाई वो नहीं जानता कहाँ जाना, उसके बाद देखेगा ना वो, उसके बाद देखेगा। तो बेस्ट आपके सामने यही रहेगा R Q S P. R Q का मतलब देखिए मोहनलाल की ट्रेन लेट थी, वो कोलकाता पहुंचा आधी रात के बाद, ये उसकी पहली विजिट थी इस सिटी में और वो नहीं जानता था कि कहाँ जाना है। ही थॉट, उसने सोचा, he would go to choultry, तो ताकि उसको कोल्ट्री में जाना चाहिए ताकि वहां पर उसको रेंट ना देना पे। But he did not know, but इसलिए वो नहीं जानता था how to find one, one at that hour, अब इसलिए वो नहीं जानता था कि उसे ढूंढे कहां पर। तो काफी ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर या कहीं सबसे सटीक आंसर यही आपके सामने R Q S P, clear हुआ। सेम अगला है एटीन करते हैं। अच्छा 18 में यहाँ पर देखते हैं एंड स्लोली, अच्छा यहाँ पर देख लीजिए पी क्यू आर आर है, पी क्यू आर आर है, तो यानी एस से तो शुरुआत होनी नहीं है, पी पे आते हैं। एंड स्लोली और धीरे यू रीच द पिनेकल, यानी सर्वोच्च शिखर पे पहुंच जाओगे, ऑफ सेल्फ अवेयरेंस, खुद को जान जाओगे, experiencing a unity with the all life, खुद मतलब यूनिटी को महसूस करने लगोगे। क्लियर यहाँ पे तो एंड यहाँ पर तो होगी धीरे धीरे, आप क्या भैया कैसे पता चलेगा ये धीरे धीरे पहुंच गए, कुछ किया तो होगा ना। चलो अगला देख लेते हैं, क्यू पे है। If you transform your energy positively, अगर तुम ट्रांसफॉर्म करते हो अपनी एनर्जी को positively, it naturally becomes compassion and love. ये ऑलरेडी मतलब ऑटोमेटिकली नेचुरली किसके अंदर, दया और प्यार के अंदर बदल जाएगी, दया और प्यार के अंदर बदल जाएगी।
Once you experiment experientially are a part of everything then nobody needs to teach you morality. एक बार अगर तुम यहाँ पहुंच जाते हो, इस चीज को एक्सपीरियंस करते हो, ठीक है, तो वहां पर तुम्हें किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी कोई तुम्हें मोरालिटी का पाठ पढ़ाए, नैतिकता का कोई पाठ पढ़ाए। Then you can do something to improve the situation but without anger. तब तुम कुछ भी इंप्रूव करने की सिचुएशन में, मतलब उस सिचुएशन में पहुंच जाओगे, तुम किसी को इंप्रूव करना चाहो तो इंप्रूव कर सकते हो और बिना किसी गुस्से के। तो ये वाली चीज़ है। तो बेस्ट तो यही है कि आप एक बार एक काम करिए, क्यू से स्टार्ट करिए, ठीक है, क्यू से स्टार्ट करिए। If you transform your energy positively it naturally becomes compassion and love, and slowly you reach the pinnacle of self awareness, experience, experiencing a unity with all life. आप एक्सपीरियंस करेंगे तो आपके सामने क्यू पी तो बन रहा है, ठीक है, अरे एक ही तो है यहाँ पे, क्यू पी एक ही तो है, बेस्ट है। आर क्यू आर आर पे हमें जाना ही क्यों है? Once you experientially are the are the part of everything then nobody needs to teach. अरे बेस्ट तो यही है कि पहले आप एनर्जी ट्रांसफॉर्म करेंगे, अपने आप को नेचुरली पॉजिटिवली उस चीज़ के अंदर लेके जाएंगे, तभी वो चीज़ें हैं सही होना स्टार्ट होंगी। तो बेस्ट तो आपके सामने जो 18 का है वो है 2। क्लियर हुआ? ओके, यहाँ पर क्या है आपके सामने, यहाँ है पैसिव एक्टिव, पहले वाले इसमें 19 में पैसिव एक्टिव है और 20 के अंदर आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट दिए। बहुत ईजी है, पिछली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को कराया था विद ट्रिक के साथ, विद ईजी क्या था, एलिमिनेशन के थ्रू, एलिमिनेशन के थ्रू मैंने आप लोगों को कराया था। चलिए करिए एक बार। ओके, 19 में देखते हैं। 19 में क्या है, Ram was singing a beautiful song for his mother. देखिए मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी कि पैसिव की पहचान क्या होती है। अभी होता है ना कि बच्चों को पता ही नहीं होता पैसिव की पहचान क्या होती है। देखिए पैसिव की पहचान होती है बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पहचान होती है। क्या यहाँ पर बी की फॉर्म है? अरे बी की फॉर्म तो ये रही सर, लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, यानी ऑब्वियसली ये किसके अंदर है, एक्टिव के अंदर। तो इसका आपको क्या करना है, पैसिव बनाना है। तो क्योंकि पिछली वाली वीडियो के अंदर पैसिव दिया था, वो एक्टिव पूछ रखा था, तो इसलिए बता रहा हूं मैं। अच्छा यहाँ पर क्या है, a beautiful song, beautiful song was was, यहाँ तक तो सब में सेम है, यहाँ तक तो सब में सेम है, सेम है। अब करना क्या है, आपको पता है कि पैसिव में जाना है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो संग तो यहाँ पर रही, लेकिन देखिए सिंगिंग, ये I N G लगा हुआ है तो इसके साथ बीइंग आता है। तो a beautiful song was sing was being sung by Ram for his mother. ये आपके सामने चीख चीख के बोल रहे हैं कि भाई मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ। क्लियर हुआ? फर्स्ट आ गया आपके सामने। अच्छा प्रिया एडवाइस दी, ये इनडायरेक्ट है, आपको डायरेक्ट लेके आना है। अच्छा Priya advised me to me not to go to school the next day. एक ध्यान रखना, टुमारो का नेक्स्ट डे होता है, तो यहाँ पर देखना आपको टुमारो तो वैसे भी चाहिए, ये रहा यहाँ पर, ठीक है। फिर एक चीज़ देखते हैं, सैड टू आएगा यहाँ पे, ठीक है, said to me, said to me, ये सैड क्यों आएगा, ये ऐसे काट दो यहाँ से, ठीक है। टोल्ड मी भी आ सकता है, लेकिन दैट यहाँ पे लगा रखा है इसलिए यहाँ से कट जाएगा। ये दो बचते हैं, एक में नेक्स्ट डे है और एक में टुमारो, तो बहुत बेस्ट चीज़ आपके सामने ये रहा, Priya said to me don't go to school tomorrow. Clear हुआ आपके सामने? अच्छा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे ही twenty first, twenty second, twenty third, twenty fourth, twenty fifth, ये पांच जो क्वेश्चन है आपके सामने फिलर कह सकते हो, फिल इन द ब्लैंक्स कह सकते हो। एक पैराग्राफ है जहां पर आप लोगों को जो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं करने हैं। चलो पहला करके देखिए, या फिर कहीं चलो मैं करवा देता हूँ आपको। करना क्या होता है, इसकी एक ट्रिक क्या होती है, या फिर कहीं कि आप सबसे पहले क्या चीज़ करोगे, आप एक बार फटदनी से ये यहाँ से अपना ये पूरा पैराग्राफ पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाए कि बात क्या हो रही है। जैसे job performance is dash by number of factors, job की परफॉर्मेंस आपको पता है is dash by number of factor, काफी सारे नंबर्स फैक्टर, काफी सारे नंबर हैं फैक्टर्स के, अभी बात करेंगे। Motivation alone does not lead to increased performance, मतलब मोटिवेशन अकेला मोटिवेशन परफॉर्मेंस को इंक्रीज नहीं कर सकता। Ability and technology moderate the relationship between motivation and performance. जो टेक्नोलॉजी है और एबिलिटी है, ये दोनों चीज़ें मिलकर उसके साथ मोटिवेशन के साथ ये परफॉर्मेंस बढ़िया करती हैं। The higher the level of ability and motivation, जितनी हायर आपकी आ, क्या होगी एबिलिटी होगी, उतना ही और एबिलिटी और मोटिवेशन होगा। The dash the level of the dash the level of performance will be, उतना ही मतलब परफॉर्मेंस होगा। ये समझ भी जाओगे क्या आएगा यहाँ पर ऑब्वियसली, ठीक है। However increasing however increasing motivation beyond an dash level tends to dash a defunctional defunctional dysfunctional dysfunctional result because it is dash by an increased level of anxiety. अच्छा क्लियर हुआ। अब यहाँ पर आते हैं पहले इस क्वेश्चन के ऊपर। देखिए job performance is dash by a number of factor, आपके सामने अफेक्टेड, इफेक्टेड, इन्फ्लुएंस्ड, मेजर्ड। देखिए अब बात हो रही है कि जॉब की जो आपके सामने पता चला डिफंक्शन की बात हो रही है, कहीं ना कहीं कुछ असरदार की बात करनी है, असरदार यानी कुछ ना कुछ प्रभाव डलवाना है। देखिए इफेक्टेड तो होगा नहीं, अफेक्टेड होएगा। इफेक्ट और अफेक्ट में आपको फर्क मैं बता देता हूँ। अफेक्ट एक वर्ब होती है, इफेक्ट एक नाउन होता है, तो अफेक्ट के साथ ईडी लगता है यहाँ पर, इफेक्टेड नहीं है, ठीक है। इन्फ्लुएंस किसी चीज से इन्फ्लुएंस नहीं हो सकता, मेजर थोड़ा ना करना है भैया हमें। जो performance is affected by, affected यानी उसके ऊपर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ा होता है, number of factors, number of factor, काफी सारे फैक्टर्स का। मोटिवेशन, केवल मोटिवेशन अकेला ही इंक्रीज नहीं कर सकता परफॉर्मेंस को, एबिलिटी और टेक्नोलॉजी को एक साथ आना होगा मोटिवेशन के साथ, ताकि परफॉर्मेंस में सुधार आए। The higher the level of ability and motivation, जितना आपका एबिलिटी और मोटिवेशन का दोनों का लेवल हाई होगा, the dash level of performance will be, the dash the level of performance will be, क्या आएगा भैया आपके सामने आंसर ये रहे, द हाइयर आएगा, लार्जर आएगा, लोअर आएगा, स्मॉलर। देखिए लोअर और स्मॉलर तो वैसे ही घट गए यहाँ पे भाई, जितना आपके मोटिवेशन और एबिलिटी की दोनों का लेवल हाइयर होगा तो आपके सामने जो परफॉर्मेंस होगी वो ऑब्वियसली वो भी तो हाई होगी, लार्जर क्यों होगी भाई, हाइयर आएगा। क्लियर, तो यहाँ पर आएगा हाइयर। क्लियर यहाँ पे। अच्छा आगे चलते हैं। However increasing motivation beyond and dash, beyond का मतलब होता है अब भाई एक लेवल था, उस लेवल से तुम पार ही लेके चले जाते हो। मोटिवेशन का क्या लेवल हो सकता है? अंतिम ऑप्टिमल, ठीक है, एक, एक बस यहाँ पर अंत है, लेकिन अगर उस लेवल से ऊपर लेके जा रहे हो, motiva-, however increased motivation beyond an optimal level, optimal level tends to, tends to dash a dysfunctional result because it is dash by increase, मतलब यहाँ पर आ गया आपके सामने ऑप्टिमल। अच्छा यहाँ पर आगे चलते हैं, tends to dash a dysfunctional result, क्या होगा इससे भाई? अगर आपने बस मोटिवेशन ही मोटिवेशन है, परफॉर्मेंस है ही नहीं करने, मतलब कि आपके अंदर कोई एबिलिटी नहीं है, कोई काबिलियत नहीं, खाली मोटिवेशन का क्या करोगे, उससे, उससे होगा क्या? उससे डिफ-, अ, मतलब कि ये होता है, अ, निराश, एक तरीके का खराब प्रदर्शन, खराब प्रदर्शन आपके सामने होगा। तो क्या करोगे मतलब उससे, खाली मोटिवेशन से, खाली मोटिवेशन से तो भैया एक तरीके का प्रदर्शन ही खराब होगा। तो प्रोड्यूस, तो produce tends to produce a dysfunctional result because it is dash by increase level of anxiety, क्योंकि भैया जितना मोटिवेशन होगा उसमें आपका ज़्यादा ही, मतलब एक लेवल से एक होता है ना भाई, ठीक है तुम कॉन्फिडेंट रहो, लेकिन इतने भी मत रहो कि तुम्हारे सामने तुम सोचो कि मैं ही अकेला कर सकता हूँ, बाकी भी कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये सोचो कि भाई मैं भी कर सकता हूँ, वो सामने वाला भी कर सकता है, केवल तुम ही नहीं कर सकते हो। मोटिवेशन भी रखो तो एक लेवल का रखो। तो ये बात बोली गई यहाँ पे। अब यह क्या होगा कि भाई फंक्शन खराब हो जाएंगे, ये खराब प्रदर्शन प्रदर्शन करेंगे, इसके साथ ही साथ ये क्या होगा, ये, ये एंजाइटी का जो लेवल है वो भी इंक्रीज हुआ हुआ होगा, क्योंकि साथ ही साथ आपके जितना मोटिवेशन होगा आपको करने का कि कर नहीं पा रहे, कर नहीं पा रहे। अकम्पनीड, अकम्पनीड का मतलब होता है यहाँ पर साथ ही साथ एंजाइटी भी इंक्रीज हुई होगी, उसका लेवल जो है, because it is accompanied by increase level of anxiety, क्योंकि आपके अंदर चिंता भी बढ़ चुकी होगी, एंजाइटी, परेशानी, ये डिप्रेशन, ये वाला लेवल भी इंक्रीज हो चुका होगा। क्लियर हुआ? तो ये तो था आज के 25 क्वेश्चन। ये आया था एट्थ अगस्त, एट्थ अगस्त 2017 में फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर था। आई होप सो आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा, वहाँ पर टेलीग्राम का है, वहाँ पर आप जाके ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको English Grammar से रिलेटेड मैं चीज़ें करवा रहा हूँ, आपको वो वीडियोस भी आप जाके देख सकते हैं। प्रोनाउन हमारा कंप्लीट होने वाला है, बहुत डिटेल से मैंने चीज़ों को करवाया है, आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। रीडिंग करिए, देखिए जितना अच्छा आप रीडिंग करेंगे आपके लिए उतना ही बेनिफिशियल है। एग्जाम आने वाले हैं, जितना अच्छे से रीडिंग करेंगे, जितना अच्छे अच्छे आप क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करेंगे, बेस्ट तो यही है कि आप जल्दी से जल्दी जितने हो सकते हैं उतने ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन खत्म कर लीजिए, ताकि आप लोगों की समझ बढ़ जाए। वहाँ पे कॉन्सेप्ट आएंगे आपके सामने, या फिर कहेंगे कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, आपकी एक वो प्रैक्टिस हो जाएगी ना, तो आप एक तरीके का तैयार रहेंगे वहाँ पे। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया क्या करें, शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you for watching this video.